पब्लिक टीवी आपकी आवाद उत्तर प्रदेश के जन्पद मुरदबाद के मेनाठेर थनाचेतर के महमूद पूर माफी का एक मामला सामने आया था मामला प्रकाश में आते ही पुलिस ने भी कारवाई कर दी और पुलिस ने एक आरोपी को पकर कर जेल भेज़ दिया तो वही आज SDM बिलारी और CEO बिलारी ने पीडित डॉक्टर के घर पहुँच कर सुरक्षा का जायजा लिया और पीडित डॉक्टर को सुरक्षा का आश्वासन दिया तो वही दो सिपाही सुरक्षा में तैनात किये गए आपको बता दें कि फत्वा जारी होने के बाद से डॉक्टर का परिवार दहशत में है और उन्होंने पोलिस को तहरी दे कर मामला दर्ज कराया था महना ठेर थाना छेतर के महमूद प्रमाफी के रहने वाले डॉक्टर एमेन भारती पोलिस से शिकायत करने कहुँचे थे जिसमें उन्होंने कहा था कि आरेसेस की पत्व संचलल की यात्रा में उन्होंने स्वागत किया था जिसके बाद उनके खलाफ़त्वा जारी कर दिया गया है और उन्हें जान से मारने वाले को एक लाख रुपे की घोशना भी की है प्रशासन की ओर से सुरक्षा के मद्दे नजर दो सिपाहियों की तहनाती की गई है अगर ये उन्होंने स्वागत की विचारधारा की वेक्ति हैं और इन्होंने जो किया वो इनकी भावनाय थी उसके प्रत्रिया सुरूप कुछ लोगों ने जो इनको धंकिया दी है जिससे यहां पुरे आपके ममूत माफी छेत में लोग सान्ती भंग होने की प्रबल आसंका हो गई थी और एक तरह से लोग काफी यहां भैवीत हो गए थे यहां तक कि लोगों ने दुकाने बंद कर ली थी अपने घरों में कैद हो गए थे उसको हमारे पुलिस प्रसासन ने बहुत मुस्तेदी से सान्ती बेवस्था को बहाल कर गया है और आज की तारीक में सारी दुकाने खुली हुई है लोग अपने रोजमर्रा के कारियों को निक्टा रहे हैं किसी प्रकार की कोई आसंका नहीं है अब और डाक्टर निजाम की जहां तक बात है उनके साथ हमारा पूरा पुलिस प्रसासन हमारी सरकार कदम से कदम मिलाकर उनके साथ है और इनको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आने दी जाएगी और पर्याप सुरक्षा विवस्था इनको प्रदान की जाएगी ये अपने रोजमर्रा के दायतों का निर्वान करें पुलिस प्रसासन इनके साथ कटिबद्ध है इनकी सुरक्षा के लिए और ततकाल आपने देखा होगा हमारे पुलिस ने कितनी मुस्तेदी से कारवाही किया मुल्जिम को ततकाल गिरफतार किया और उसको जेल भेजा और उसके उपर संगीन धाराओं में मकर्मा दर्ज किया है आगे भी उनके विल्ध अनेक प्रकार की निरोधात्मक कारवाई अमल में लाई जाएगी ताकि इस प्रकार की जुर्रत आगे कोई व्यक्ति ना करेगा पब्लिक टीवी आपकी आवाद